Hi guys, welcome to the new video. इस वीडियो में हम आगे का पार्ट कंप्लीट करने वाले हैं, मतलब कि आज की इस वीडियो में हम इस पूरे स्केच को कंप्लीट कर देंगे। फाइन, सो रह का गया है, जस्ट ओनली हेयर्स रह गए हैं एंड क्लॉथ पार्ट रह गया है। बैकग्राउंड हम यहाँ पे ड्रॉ नहीं करने वाले हैं, तो अगर आप बैकग्राउंड ड्रॉ करना चाहते हो तो आप कोई भी बैकग्राउंड दे सकते हो, जैसे कि हमारा जो इंडिया का फ्लैग है उसमें जो कलर्स हैं वैसा कोई बैकग्राउंड दे सकते हो, बट मैं यहाँ पे बैकग्राउंड ड्रॉ नहीं करने वाला हूँ। सो यहाँ पर मैं स्टार्ट करने वाला हूँ हेयर्स ड्रॉ करना। तो जैसे कि आप देख सकते हो reference picture में हेयर्स की वैसे तो डायरेक्शंस हमने ऑलरेडी कवर कर ली है इसमें किस डायरेक्शन में हमें हेयर लेके जाना है। तो फर्स्ट मैं यहाँ पे ब्लू पेंसिल का यूज़ कर रहा हूँ। क्यों कर रहा हूँ? क्योंकि मुझे reference picture में लग रहा है कि यहाँ पे ब्लू शेड है, ब्लू टोन्स मुझे दिख रहा है, तो इसलिए मैं ब्लू शेड यूज़ कर रहा हूँ। ज़रूरी नहीं है कि अगर आपके पास ये शेड ना हो तो आप कोई भी शेड यूज़ कर सकते हो, बट ब्लू ही हो, क्योंकि ब्लू में काफ़ी सारे शेड्स आते हैं। यहाँ पर मुझे सेम तो नहीं मिला, बट जो भी मुझे यहाँ पे ब्लू शेड था कैमलिन सेट में वो मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ। इसके बाद यहाँ पे स्काई कलर भी था, एक स्काई ब्लू कलर, वो नहीं लिया मैंने, वो काफ़ी लाइट हो जाता है, वैसे ले सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। फाइन, सो यहाँ पे जहाँ जहाँ मुझे दिख रहा है जस्ट ओनली ऊपर की साइड ही मुझे लग रहा है, तो मैं इसलिए हल्का हल्का यहाँ पे शेड दे रहा हूँ। और इसके बाद फुल इसको हम कवर करने वाले हैं ब्लैक पेंसिल के साथ, ब्लैक शेड के साथ। और यहाँ पर जो मैं ब्लैक पेंसिल यूज़ करूँगा वो same black pencil colour set वाली है, क्योंकि कभी कभी मैं पेंसिल जो यूज़ कर लेता हूँ ब्लैक, वो स्टैडलर की एक्स्ट्रा डार्क पेंसिल भी यूज़ कर लेता हूँ, क्योंकि वो ब्लेंड हो जाती है। एंड ये जो पेंसिल्स होती हैं कलर पेंसिल सेट वाली, ये पेंसिल्स ब्लेंड नहीं होती और टाइम ज़्यादा लगता है इसमें हेयर्स ड्रॉ करने में। बट अभी आज इस portrait में हम यहाँ पे कलर सेट वाली पेंसिल ही यूज़ करने वाले हैं। एंड इससे पहले मैंने 3 वीडियो और अपलोड कर दी है इसी ड्राइंग के ऊपर, तो एग्जैक्टली स्टेप बाय स्टेप आप सीखना चाहते हो तो फर्स्ट आपको वो वाली वीडियोस देखनी जिसमें आउटलाइन बताया फर्स्ट वीडियो में, सेकंड वीडियो में हमने हाफ फेस ड्रॉ किया था एंड थर्ड वीडियो में हमने नेक पार्ट और फेस को कंप्लीट किया है। यस, यहाँ पे मेरे पास कमेंट आ रहे थे कि एक तो कमेंट आए थे कि फेस थोड़ा सा मैच नहीं है। हाँ, मुझे लग रहा है कि फेस थोड़ा सा मैच नहीं है, थोड़ा सा माउथ की जगह में थोड़ी सी मुझे मिस्टेक लग रही है, तो वो देखेंगे कि हम सही कर सकते हैं नहीं कर सकते। कई बार कुछ जगह हो जाता है, मिस्टेक हो जाती है, आज भी मेरे से कई बार होती है, बट क्योंकि ये कलर पेंसिल है तो मैं ज़्यादा इसको इतना सीरियसली <laughs> नहीं लेता हूँ, मैं इरेज़ नहीं करता हूँ। आपने देखा होगा मैंने एक बार भी यहाँ पे इरेज़र यूज़ नहीं किया है कि जैसे कोई चीज़ को ठीक किया, तो मैं काफ़ी कम इरेज़र यूज़ करता हूँ। तो बाकी लास्ट में देखेंगे, अगर ठीक हुआ तो ठीक सही है, नहीं तो ऐसे ही चलने देंगे।
मेरा मेन जो मोटिव ये है कि आपको टेक्निक बताना कि किस टेक्निक से मैं स्केच ड्रॉ करता हूँ एंड डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड की पेंसिल के साथ मैं यहाँ पे ट्यूटोरियल देता हूँ। जैसे कि आपको पता हो, अगर आप मेरे ट्यूटोरियल्स देखते हैं तो जस्ट ओनली यही बताना चाहता हूँ कि आपको अगर पास कोई भी पेंसिल है तो आप उसको कैसे यूज़ कर सकते हो, किस वे में शेडिंग कर सकते हो, क्योंकि ब्लेंडेबल मैं ज़्यादातर चीप पेंसिल के साथ ही ट्यूटोरियल देता हूँ। वैसे कमीशन वर्क जब मुझे ड्रॉ करना हो तो मैं प्रिज्मा कलर पेंसिल का ही यूज़ करता हूँ। उसके ऊपर भी मैंने ट्यूटोरियल दिया हुआ है, पर ज़्यादा नहीं देता क्योंकि सबके पास प्रिज्मा कलर पेंसिल नहीं होती है। बट हाँ, प्रिज्मा कलर पेंसिल ज़रूरी नहीं है कि हो हमारे पास, हम काफ़ी अच्छा ड्रॉ कर सकते हैं एक सिंपल पेंसिल के साथ भी। जैसे कि यहाँ पे हमने ड्रॉ किया ही है, शेडिंग वगैरह काफ़ी अच्छी हुई है। मेन क्या होता है, ब्लेंडिंग प्रॉब्लम होती है, बट अगर हम ब्लेंडिंग यूज़ ही ना करें तो फिर हमें ज़रूरत ही नहीं है प्रिज्मा कलर पेंसिल की, राइट। हाँ, बस उसमें शेड्स काफ़ी हमें प्रोवाइड हो जाते हैं। इसमें हमें लिमिटेड से शेड मिलते हैं, 12 shade, 24 shade, 48 shade. But Prismacolor जैसी पेंसिल होती है उसमें हमें काफ़ी शेड्स मिल जाते हैं, 72 शेड्स, 150 तक शेड्स भी हमें मिल जाते हैं। ओके, सो यहाँ पर देख सकते हो मैंने ब्लू शेड किया, उसके ऊपर मैं यहाँ पे ब्लैक शेड यूज़ कर रहा हूँ। तो अगर ब्लैक शेड काफ़ी डार्क डार्क मैं थोड़ा जहाँ पे ब्लू किया वहाँ पे मैं स्मूथली पेंसिल को यूज़ कर रहा हूँ एंड बाकी जगह पे मैं हार्डली यूज़ करूँगा, क्योंकि लेयर बाय लेयर चलेंगे तो ही काफ़ी हार्ड होगा। वैसे पेंसिल काफ़ी अच्छी है ये ब्लैक, क्योंकि ज़्यादातर जो सेट होते हैं, जैसे अप्सरा का पेंसिल का मैंने सेट यूज़ किया, उसमें ब्लैक पेंसिल काफ़ी ज़्यादा लाइट थी, बहुत ज़्यादा लाइट थी। इतना हार्डली यूज़ करने के बाद भी ज़्यादा डार्क नहीं हो पा रहा था, जैसे इसमें डार्क हो रहा है। सो यहाँ पे हल्का सा मैं यूज़ करने वाला हूँ ब्राउन शेड का, क्योंकि मुझे दिख रहा है कि यहाँ पे हल्का सा ब्राउन जैसा लुक आ रहा है। एक्चुअल में वहाँ पे हाईलाइट है तो प्रॉपर वाइट तो नहीं दिख रहा है, बट यहाँ पे मुझे लग रहा है कि ब्राउन शेड करना ज़्यादा बेटर है, तो इसलिए मैं हल्का हल्का यहाँ पे ब्राउन शेड का लेयर दे रहा हूँ, जहाँ से मतलब बाल बिखरे हुए नज़र आते हैं उस साइड से। सो राइट वाली साइड से भी वैसे ही हम यहाँ पे ड्रॉ कर लेते हैं हेयर पार्ट। तो बिल्कुल ब्लैक ही करना है, बस आपको डायरेक्शंस का ध्यान रखना है, अच्छे से फ्लिक्स निकालनी है। जैसे कि आप देख सकते हो फोरहेड पे फ्लिक्स है एंड फ्लिक्स ही फ्लिक्स आ रहे हैं, मतलब कि काफ़ी बिखरे हुए से हेयर्स हैं, तो वैसे ही ड्रॉ करना है।
फाइन, सो यहाँ पर हेयर्स हमने ड्रॉ कर लिए, बट अभी भी यहाँ पे कुछ पेंडिंग है। तो आप यहाँ पे reference picture में देखोगे कि यहाँ पे हल्का हल्का हाईलाइट है, ठीक है। तो वो हाईलाइट हम कैसे देंगे, यहाँ पर मैं यूज़ करने वाला हूँ अप्सरा की ग्लास मार्किंग पेंसिल, जिसके बारे में मैंने आपको पहले बताया हुआ है। काफ़ी चीप पेंसिल है, जस्ट 5 रुपीज़ की ये पेंसिल है और मुझे काफ़ी पसंद है हाईलाइट करने के लिए। काफ़ी ब्लैक जैसे हमने यहाँ पे हेयर किए, तो इस जगह पे हाईलाइट करने के लिए काफ़ी ज़्यादा बेस्ट पेंसिल है और विजिबल भी है। मतलब कि कुछ पेंसिल्स वाइट पेंसिल होती है, अगर हम ब्लैक के ऊपर यूज़ करते हैं तो वो पेंसिल ही ब्लैक हो जाती है, है ना। बिल्कुल वाइट हमें हाईलाइट नहीं लगता है, बट इसमें काफ़ी हद तक हाईलाइट हमें पता लगता है, क्योंकि इसमें हमें ज़्यादा हाईलाइट तो नहीं करना है, जस्ट ओनली एक टेक्सचर देना है हाईलाइट का। फाइन, सो यहाँ पर देख सकते हो कितना ईजिली यहाँ पे हाईलाइट हो रहा है। तो ऐसे ही जहाँ जहाँ हाईलाइट है वहाँ वहाँ हम हाईलाइट कर लेते हैं। ओके, सो नेक्स्ट हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, हेयर्स को मर्ज करना है अभी अच्छे से, क्योंकि आप देख सकते हो हेयर्स की जो शेडो आ रही है फोरहेड पे राइट हैंड साइड अगर हम देखेंगे तो ये हम यहाँ पे शेडो बनाएंगे, तो इसको थोड़ा सा डार्क करेंगे, यहाँ पे हल्का सा ब्राउन शेड देंगे एंड फिर ब्लैक शेड देंगे, जिससे कि लगेगा कि यह शेडो आ रही है। और हेयर्स को भी अभी मर्ज करना है, क्योंकि जहाँ से हेयर स्टार्ट हो रहे हैं, मतलब फोरहेड के ऊपर वाले पार्ट से, तो वहाँ पे अभी मर्ज करना है। थोड़े से बिखरे हुए हेयर्स होते हैं, छोटे छोटे हमें हेयर्स ड्रॉ करने हैं ताकि हेयर्स वाला पार्ट बिल्कुल अलग ना लगे। फाइन, सो अब बात करते हैं मिस्टेक की। यहाँ पे माउथ के राइट हैंड साइड में मुझे मिस्टेक लग रही है, क्योंकि यहाँ पे ये बियर्ड वाला पार्ट नहीं है, यहाँ पे शेडिंग डार्क है, बट यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि जैसे बियर्ड ही नीचे, सॉरी मस्टैचेस ही नीचे तक जा रही हों, बट ऐसा नहीं है यहाँ पे, इसलिए मैं हल्का सा इरेज कर दिया मैंने। एंड ज़्यादा तो मैं नहीं करूँगा क्योंकि अब जो बन गया सो बन गया, थोड़ी बहुत मिस्टेक तो कभी कभी हो जाती है। एंड लिप्स पार्ट भी मुझे यहाँ पे थोड़े से अभी शेड और करना चाहिए, जो कि सेंटर वाली लाइन होती है वो मुझे थिक करनी है ज़्यादा। यहाँ पे काफ़ी थिन लग रही है, पतली सी लाइन लग रही है, वैसा नहीं है यहाँ पे। एंड इसके साथ साथ लिप्स को हम हल्का सा डार्क भी कर देते हैं, क्योंकि मुझे अभी लाइट लग रहे हैं, हल्का हल्का ब्राउन शेड हम दे देंगे जिससे कि डार्क हो जाएंगे।
ओके, सो अब पहले से थोड़ा ठीक लग रहा है। सो अब हम यहाँ पे ड्रॉ करते हैं क्लॉथ पार्ट। काफ़ी सिंपल है, जस्ट ओनली हमने सिंगल शेड तो यूज़ नहीं करना है। यहाँ पे जैसे कि मैं स्काई ब्लू कलर यूज़ कर रहा हूँ, यस, क्योंकि वो सेम कलर नहीं है, थोड़ा सा डार्क कलर चाहिए था, बट ज़्यादा डार्क कलर इसमें है तो इसलिए मैं स्काई ब्लू ही यूज़ कर रहा हूँ। इसके ऊपर हम डार्क ब्लू कलर यूज़ करेंगे, हल्का हल्का शेड देंगे। एंड यहाँ पे बिल्कुल बस इसको फिल कर देना है जितना भी पार्ट हमने यहाँ पे क्लॉथ का बनाना है। बट आपको ये ध्यान रखना है कि आपको फर्स्ट जो लेयर लगानी है वो एक डायरेक्शन में लगानी है, एंड जो हम उसके ऊपर सेकंड लेयर भी लगाएंगे तो वो क्रॉस शेडिंग करनी है। ओके, सो ऐसे नहीं कि आप बीच बीच में ही क्रॉस शेडिंग कर रहे हो एंड बीच में राउंड पेंसिल को यूज़ करो, नहीं, ऐसे पैच आ जाते हैं। ओके, क्योंकि हम यहाँ पे ब्लेंडेबल पेंसिल तो यूज़ नहीं कर रहे हैं, जस्ट ओनली शेड ही कर पाएंगे, अच्छे से ब्लेंड नहीं होती है क्योंकि। फाइन, सो यहाँ पे फटाफट से शेड कर लेते हैं। और जो यहाँ पे मेरी डायरेक्शन देख सकते हो आप, राइट साइड अपवर्ड की तरफ देख सकते हो एंड राइट साइड अपवर्ड की तरफ जा रही है, डाउनवर्ड लेफ्ट की तरफ जा रही है, ऐसे ही है। और जो हम क्रॉस करेंगे तो वो हम कैसे करेंगे, वो हम वर्टिकल लाइंस लेकर आएंगे। तो मैं फटाफट से इसको ड्रॉ कर लेता हूँ। ओके, सो यहाँ पर मैंने वीडियो कट कर दिया क्योंकि काफ़ी इजी था ये। एंड अब हम यहाँ पे ब्लैक पेंसिल का यूज़ करेंगे एंड डार्क ब्लू कलर का यूज़ करने वाले हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे आप टेक्सचर देख सकते हो क्लॉथ का कैसा है। बीच बीच में कुछ कुछ पार्ट हमें दिखाई दे रहा है, जैसे कि वो उभरा हुआ है, कुछ पार्ट हाईलाइट है और वहाँ पे प्रॉपर हाईलाइट नहीं है, वो लाइट ब्लू कलर है जिसके ऊपर हम सेकंड लेयर नहीं करेंगे। ओके, सो थोड़ा सा डार्क पार्ट भी दिख रहा है। बाजू तो चलो हम यहाँ पे नहीं ड्रॉ कर सकते, जस्ट ओनली सिंपल सा भी, क्योंकि इतना स्पेस नहीं है यहाँ पे, A4 sheet पे ड्रॉ कर रहे हैं। एंड वैसे भी मेरा जो मेन फोकस रहता है वो फेस पर ही रहता है। एंड क्लॉथ पार्ट तो चलो हम कुछ चेंज भी कर सकते हैं, कलर भी चेंज कर सकते हैं, टेक्सचर भी चेंज कर सकते हैं, वो इतना मैटर नहीं करता। बट फेस पार्ट काफ़ी बेस्ट होना चाहिए, उसमें शेडिंग प्रॉपर की होनी चाहिए। ऐसे तो क्लॉथ पार्ट भी करना चाहिए, क्योंकि हम क्लॉथ का जब टेक्सचर डिटेल में देते हैं तो स्केच वैसे भी काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है। अगर फेस भी अच्छा ना बनाओ ना तो भी स्केच देखने में काफ़ी ज़्यादा बेटर लगता है। अगर हम क्लॉथ पार्ट उसमें ऐड कर देते हैं और प्लस हम उसमें डिटेल वर्क दे देते हैं, जैसे यहाँ पर तो बिल्कुल सिंपल है ना, कई reference picture ऐसी होती है जिसमें डिटेल वर्क काफ़ी होता है क्लॉथ पार्ट में। जैसे हम अगर ब्राइडल ड्रेस लेते हैं, ब्राइडल वाला कोई फेस ड्रॉ करते हैं या कोई भी पार्टी वियर है, किसी ने ड्रेस पहनी हो उसे हम ड्रॉ करते हैं, तो वो उसमें काफ़ी डिटेल वर्क देना पड़ता है, जिससे कि स्केच भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। ओके, सो जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि मैंने यहाँ पे बैकग्राउंड नहीं देने वाला हूँ, बट आप चाहते हो बैकग्राउंड करना तो आप कोई भी बैकग्राउंड दे सकते हो, इंडिया के फ्लैग के कलर का कोई बैकग्राउंड दे सकते हो जिससे काफ़ी अच्छा लगेगा। फाइन, सो यहाँ पर ऑलमोस्ट कंप्लीट है। ओके, सो ड्रेस पार्ट भी हमने कंप्लीट किया है, face part, hair part complete है। फाइन, सो और कुछ इसमें नहीं रह गया। सो आप एक बार कमेंट पे ज़रूर बताना कि आपको स्केच कैसा लगा, और आपको थोड़ी सी भी वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो एक वीडियो को लाइक ज़रूर करना गाइस, एंड कमेंट भी करना, एंड इसके साथ अगर नए हो चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। फाइन, सो हम मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में एक नए कंटेंट के साथ। आज के लिए bye bye, thanks for watching.